Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, आज हम आपको अपने इस वीडियो में dhoti salwar की cutting और stitching बहुत ही आसान तरीके से और स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। तो दोस्तों, आप हमारा वीडियो पूरा वॉच कीजिए, वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए, क्योंकि वीडियो स्किप करने से आप बहुत से ऐसे पॉइंट्स हैं जो मिस कर देते हैं, जिससे आपको वीडियो समझने में प्रॉब्लम आती है। तो दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल का आइकन ज़रूर से प्रेस कर लें। तो चलिए दोस्तों, हम सीखते हैं dhoti salwar की cutting और stitching करना। Dhoti salwar बनाने के लिए हमने यहाँ पर रियोन का ढाई मीटर fabric लिया है। फ्रेंड्स, अगर आपकी dhoti salwar की लेंथ 38 इंच से ज़्यादा है तो आप उसके लिए ज़्यादा पहनने वाला कपड़ा परचेज कीजिए। तो सबसे पहले हम अपने इस fabric को डबल फोल्ड कर कर बिछा लेंगे। ये मैंने fabric को डबल फोल्ड कर कर बिछा लिया है। जब हम fabric को डबल फोल्ड करके बिछाते हैं तो fabric की तीन डायरेक्शन हमारी ओपन होती हैं और एक डायरेक्शन हमारी पैक होती है। तो हम देखिए यहाँ से जो हमारा ये ओपन वाला डायरेक्शन है, यहाँ से हम इस तरीके से लेंगे और इसे हम पैने साइड से इस तरीके से पकड़ेंगे और इसके दूसरा जो कॉर्नर है यहाँ से हम इसे इस तरीके से पकड़ते हुए इसे कोन शेप में बिछा लेंगे। इस तरीके से मैंने fabric को कोन शेप में बिछा लिया है और देखिए जो मेरा ये वाला पोर्शन है ये मेरा बैक साइड है और यहाँ से मेरे जो ये पोर्शन है ये मेरे देखिए दोनों ओपन साइड हैं और ये मेरा जो एरिया है यहाँ से मेरे ये दो ओपन साइड हैं। अब हम यहाँ से इस वाले fabric को कट कर कर हटा देंगे। fabric को कट करने से पहले आप यहाँ पर चेक कर लीजिए कि आपका ये जो दोनों ओपन पार्ट्स हैं यहाँ पर ये देखिए ये इक्वल हैं या नहीं। अगर ये दोनों पार्ट्स इक्वल नहीं हैं तो आपको नीचे वाले fabric के अकॉर्डिंग देखिए जो मेरा ये छोटा पड़ रहा है तो मैं इसी के अकॉर्डिंग इस fabric को कट करूँगी। यहाँ से मैं इस तरीके से मार्किंग कर लूँगी और जहाँ तक यह मेरा तिरछा जा रहा है इस तरीके से इसे मार्किंग करते हुए कट कर लूँगी। और इस बचे हुए fabric को हम एक तरफ रख देंगे, ये हमारे बेल्ट में काम आएगा। अब हम यहाँ पर हाफ इंच की एक लाइन ड्रॉ करेंगे। अब हम अपने ओपन साइड से अंदर की तरफ दो इंच का मार्किंग करेंगे। यहाँ पर हम इसमें छः इंच की बेल्ट ऐड करेंगे। तो यहाँ से हम इस मार्किंग से छः इंच लेस करते हुए आसन का मार्किंग करेंगे। यहाँ पर हम आसन रखने वाले हैं साढ़े चौदह इंच, तो यहाँ पर हम साढ़े चौदह इंच पर मार्किंग करेंगे। सलवार की टोटल लेंथ में प्लस तीन इंच ऐड करते हुए सलवार की लेंथ की मार्किंग करेंगे। यहाँ पर हमने दो इंच सीम अलाउंस तथा मोहरी फोल्डिंग के लिए लिया है।
बाकी का एक इंच चूँकि हमारी यह सलवार यहाँ से स्ट्रेट होती है तो पहनने के बाद इसके खिंचाव को कवर करने के लिए लिया है। लाइन ड्रॉ कर कर यहाँ पर साढ़े पाँच इंच पर मोहरी का निशान लगा लेंगे। क्रॉच एरिया में यहाँ पर हम कर्व का शेप लगाएंगे। जो हमारा ये वाला साइड है, यहाँ से हम इसे इस तरीके से लेंगे और इस पॉइंट से हम अंदर की तरफ डेढ़ इंच का मार्किंग करेंगे। इसे हम यहाँ से कट कर लेंगे। अब हम बचे हुए fabric में से बेल्ट निकालेंगे। ये हमारा डबल फोल्ड है। यहाँ से हम आठ इंच का मार्किंग लगाएंगे, जो कि हमारा तैयार होकर छः इंच रह जाएगा। अब हम बेल्ट की लंबाई को नापेंगे। हमारे यहाँ पर हिप है थर्टी फोर इंच, हम इसमें छः इंच ऐड करेंगे तो हो जाएगा हमारा फोर्टी इंच। फोर्टी इंच का हाफ करते हैं तो हो जाता है ट्वेंटी इंच। ट्वेंटी इंच में प्लस हम हाफ इंच ऐड करते हुए इसकी मार्किंग करेंगे तो ये हमारा फिक्स आ रहा है ट्वेंटी एंड हाफ इंच, तो हम इसे बिल्कुल एज it is रखेंगे और इस मार्किंग से हम बेल्ट को कट कर लेंगे। इस तरीके से हमारा बेल्ट कट हो गया है। सबसे पहले हम सलवार के दोनों पार्ट्स को आसन पर सिलाई लगाते हुए यहाँ से जोड़ लेंगे। अब हम सलवार की मोहरी को फोल्ड करते हुए उस पर stitching लगा लेंगे। अब जो हमने अपनी सलवार में यहाँ पर डेढ़ इंच का कट लगाया था, उन दोनों कट को इस तरीके से लेते हुए स्टिच कर लेना है। हम अपने बेल्ट में यहाँ से stitching लगाते हुए इसे गोल कर लेंगे। stitching लगाने के बाद बेल्ट को एक बार फिर से डबल फोल्ड करेंगे और बैक में हम सेंटर का कुटका लगाएंगे। अब बैक वाले कुटके को फ्रंट वाली stitching से मिलाते हुए अब हम इसके अंदर साइड कुटके लगा लेंगे। अपनी सलवार की मोहरी को डबल फोल्ड करते हुए जितनी हमारी मोहरी है उसका हाफ यहाँ पर मार्किंग करते हुए उसे स्टिच कर लेंगे। अब हम सलवार में प्लेट्स डालेंगे। उसके लिए अपने बेल्ट और सलवार के घेर को इस तरीके से आमने सामने रखना है। अब जो हमने अपनी बेल्ट में ये कुटके लगाए थे, इन्हीं कुटकों के अकॉर्डिंग हमें सलवार के घेरे में इस तरीके से मार्किंग करनी है। अब हम बेल्ट के सेंटर से इस कुटके तक की दूरी को नाप लेंगे, जो कि 10 इंच है। इस मार्किंग से हमें इस वाले पोर्शन पर प्लेट्स डालनी है। प्लेट्स डालते हुए हमें इस पोर्शन को 10 इंच तक तैयार करना है, यानी कि जब हम प्लेट्स डालेंगे तो हमारा राउंड में 40 इंच का इसे तैयार करना होगा। प्लेट्स को हम अपनी इस stitching से डालना शुरू करेंगे। प्लेट्स हमें कुछ इस तरीके से डालनी है।
इस तरीके से हमने प्लेट्स डालते हुए इसे राउंड में 40 इंच का तैयार कर लिया है। और आप देख सकते हैं हमने यह प्लेट्स इस stitching से यहाँ पर एक दूसरे के अपोजिट्स में इस तरीके से हमने डाली हैं। अब हम बेल्ट और सलवार के घेरे को इस तरीके से मिलाते हुए स्टिच कर लेंगे। इस तरह हमने सलवार के दोनों पार्ट्स को जोड़कर यहाँ से ओवरलॉक कर लिया है। अब इस मार्जिन को ऊपर की तरफ करते हुए यहाँ पर हाफ बूट की stitching लगाएंगे। इस तरह हमने यहाँ पर बाहर की तरफ हाफ बूट की stitching लगा ली है। अब अपने इस बेल्ट में हम लास्टिक लगाकर इसे तैयार कर लेंगे। हमारे यहाँ पर कमर है 30 इंच, तो 30 इंच में से हम 4 इंच माइनस करेंगे तथा हाफ इंच ऐड करते हुए लास्टिक कट करेंगे। तो हमारे यहाँ पर जो लास्टिक की नाप है वो आ जाएगी साढ़े छब्बीस इंच। तो इस तरीके से देखिए हम लास्टिक को साढ़े छब्बीस इंच तक कट कर लेंगे। हाफ इंच हमने यहाँ पर लास्टिक को स्टिच करने के लिए लिया है। अब हम लास्टिक के दोनों सिरों को एक दूसरे के ऊपर इसे इस तरीके से रखते हुए और इसे यहाँ से पक्का करते हुए इसे गोल तैयार कर लेंगे। तरीके से हमने लास्टिक को स्टिच करते हुए गोल तैयार कर लिया है। इस तरीके से लास्टिक को रखना है। बेल्ट को इस तरीके से फोल्ड करेंगे। फोल्ड करते हुए हम लास्टिक को कवर करेंगे और फैब्रिक के ऊपर हम यहाँ पर stitching लगाएंगे। बेल्ट स्टिच करते वक्त लास्टिक के ऊपर हमें stitching नहीं लगानी है, इस बात का विशेष ध्यान रखें। अब लास्टिक को इस तरीके से खींचते हुए एक सार कर लेंगे। अब यहाँ पर बीच में एक सिलाई और लगा लेंगे। इस तरह हमने यहाँ पर सिलाई लगा ली है और अपनी dhoti salwar की stitching कंप्लीट कर ली है। पहनने के बाद में dhoti salwar का लुक कुछ इस प्रकार से आएगा। देखिए जो हमने यहाँ पर प्लेट्स डाली हैं वो हमने इक्वल डाली है और इसका फॉल भी हमारा यहाँ पर इक्वल आ रहा है।
तो देखा आपने हमने किस तरीके से dhoti salwar की cutting और stitching बहुत ही आसान तरीके से और स्टेप बाय स्टेप करना सीख लिया है। हम फिर आपसे मिलेंगे एक नई वीडियो नई इन्फॉर्मेशन के साथ में। तब तक हमारे साथ बने रहिए। धन्यवाद।